हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है interpleader suit. इसे हम section 88 में पढ़ते हैं और इसे order 35 के साथ पढ़ा जाता है। तो आइए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। Interpleader suit होता क्या है, तो इसे एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ। मान लो बी ए के पास गया और उसने उसको एक बॉक्स दिया और बी ने ए से बोला कि मैं इस बॉक्स को छः महीने बाद तुमसे ले जाऊंगा। कुछ दिन बाद सी जाता है ए के पास और वो बोलता है कि जो तुम्हें बी ने बॉक्स दिया था वो मुझे दे दो, वो मेरा बॉक्स है। तो यहाँ पे अब ए कंफ्यूज हो गया कि बी का बॉक्स है कि सी का बॉक्स है। तो ऐसे में क्या होगा, जो ए है वो एक interpleader suit फाइल करेगा कोर्ट के अंदर और कोर्ट से बोलेगा कि सर अब आप डिसाइड करो ये बॉक्स किसका है, ये सी को देना है या बी को देना है, ठीक है। तो ये जो सूट फाइल किया इसी को बोलते हैं interpleader suit. इसमें जो ए है उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है बॉक्स के रिगार्डिंग, वो बस उसको मेंटेन कर रहा था। बट इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, अगर कोई मैटर ऑलरेडी पेंडिंग है किसी कोर्ट के अंदर, अगर कोई मैटर पेंडिंग है मतलब कि मान लो पार्टीशन से रिलेटेड है या किसी प्रॉपर्टी से रिलेटेड ऑलरेडी पेंडिंग है कि भाई किसकी प्रॉपर्टी है, ए की है या बी की है, फॉर एन एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, तो ऐसे में आप interpleader suit फाइल नहीं करोगे, आप उसका जजमेंट आने तक का वेट करोगे, ठीक है। अब interpleader suit फाइल करने के लिए कुछ कंडीशंस होनी ज़रूरी है। क्या क्या कंडीशंस है वो देखते हैं। पहली कंडीशन तो ये है, दो या दो से ज़्यादा पर्सन होने चाहिए जो कि क्लेम कर रहे हैं उस प्रॉपर्टी को एडवर्सली। दूसरा, जो प्रॉपर्टी है वो या तो कोई डेट होना चाहिए या सम ऑफ मनी भी हो सकता है या कोई प्रॉपर्टी भी हो सकती है, अब चाहे वो मूवेबल हो चाहे इमूवेबल हो। और तीसरी कंडीशन ये है कि ये जो प्रॉपर्टी मांग रहे हैं ये किसी थर्ड पर्सन से मांगे और जो थर्ड पर्सन है उसका कोई इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए उस प्रॉपर्टी के अंदर, या फिर जो भी वो क्लेम कर रहे हैं जिस भी चीज़ के लिए उसमें कोई उसका इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए। और फिफ्थ कंडीशन ये है कि जिसके पास वो प्रॉपर्टी रखने के लिए दी हुई थी, जो मेंटेन कर रहा था, वो बस चार्जेस या कॉस्ट मांग सकता है उसको मेंटेन करने का, ठीक है। इसके अलावा सिक्स्थ कंडीशन ये है कि जो थर्ड पर्सन है वो रेडी होना चाहिए किसके लिए, अगर पैसे हैं तो वो पे करने के लिए, अगर प्रॉपर्टी है तो डिलीवर करने के लिए राइटफुल क्लेमेंट को, जिसकी भी वो प्रॉपर्टी या पैसा है उसको देने के लिए वो रेडी होना चाहिए, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं interpleader suit. अब इसे order 35 के साथ पढ़ते हैं तो order 35 के कुछ रूल्स देखते हैं, जैसे कि रूल वन। रूल वन ये बात करता है कि जो भी section 88 में लिखा हुआ है, जो भी अभी हमने कंडीशन पढ़ी है, वो सारी आप प्लेंट के थ्रू जमा करोगे कोर्ट के अंदर।
रूल टू बात करता है कि जो भी क्वेश्चनेबल प्रॉपर्टी है, जिसके ऊपर डिस्प्यूट है, जो interpleader suit फाइल किया है जिस प्रॉपर्टी के लिए, उसको भी कोर्ट के अंदर जमा करोगे। रूल फोर ये कहता है कि जिसने interpleader suit फाइल किया है, अब कोर्ट की मर्जी है कि वो उसको रिलीज कर दे या फिर ना करे। मतलब कि मान लो ऊपर वाले केस में ए के पास प्रॉपर्टी थी, ए ने सूट फाइल किया इंटरप्लीडर का, तो अब कोर्ट की मर्जी है कि कोर्ट ए को रिलीज कर दे कि भाई तूने प्रॉपर्टी दे दी, तेरा इस केस से कोई मतलब नहीं है, अब तू जा, हम डिसाइड कर लेंगे। या तो कोर्ट ऐसे बोल सकती है, या फिर ये बोलेगी कि जब तक ये केस डिसाइड नहीं हो जाता भाई तू इसी केस में बना रहे और जब हम बुलाएंगे हियरिंग पे आता रही हो। तो इस तरीके से कोर्ट की मर्जी है, वो चाहे बुलाए या ना बुलाए, ठीक है। तो ये था interpleader suit. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।